Hello everyone, welcome back to our YouTube channel RNCC nursing online coaching and test series. तो आज की अपनी जो क्लास रहेगी वो अगेन एक सेशन रहेगा इंक्लूडिंग इमेज बेस और कुछ MCQs. ठीक है, इमेज बेस आज हम थोड़ा TRACTION वगैरह देखने वाले हैं, किस प्रकार के TRACTION काम करते हैं, क्या होता है, और इनके साथ ही जो है अपना सेशन चलेगा। टेस्ट सीरीज के बारे में बताना चाहता हूँ, RNCC के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे जो क्या है हमारा ऐप है, iOS के लिए भी अभी उपलब्ध है और एंड्रॉयड के लिए तो था पहले से। तो इस ऐप के अंदर हम क्या कर रहे हैं, डेली लाइव टेस्ट हम यहाँ पे शुरू कर रहे हैं। शुरू कर दिया हमने, लास्ट वन मंथ से हमने शुरू कर दिया है। तो एक मॉर्निंग में लाइव टेस्ट रखते हैं, एक टेस्ट रखते हैं लाइव इवनिंग में। Monday to Saturday, Monday to Friday तक ये चलता है लाइव टेस्ट का। बाकी एवरी सैटरडे और संडे हम क्या करते हैं, प्री NORCET टेस्ट हम यहाँ पे कंडक्ट करवाते हैं, जिसके अंदर आपको वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग और तो उसमें आपको टॉपिक वाइज टेस्ट भी देखने को मिलेंगे, सब्जेक्ट वाइज टेस्ट भी देखने को मिलेंगे और NORCET के अकॉर्डिंग टेस्ट भी देखने को मिलेंगे वहाँ पे। शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को बिना किसी देरी के। फर्स्ट MCQ है अपना, identify the type of TRACTION shown in the photograph. आपको इस फोटोग्राफ के अंदर कौन सा TRACTION जो है आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, Hamilton Russell TRACTION, gallows TRACTION, Beck's TRACTION या फिर बैलेंस्ड स्केलेटल TRACTION। कौन सा TRACTION आपको यहाँ पे दिखाया गया है? तो देखिए इसके अंदर जो TRACTION है वो है हैमिल्टन रसेल TRACTION। ठीक है, ये कौन सा TRACTION है, हैमिल्टन रसेल TRACTION। अब इसको कहाँ पे काम में लिया जाता है, तो यूज्ड फॉर इंटर ट्रोकेंट्रिक फ्रैक्चर। ठीक है, इंटर ट्रोकेंट्रिक फ्रैक्चर के अंदर यहाँ पे क्या है, इसको काम में लिया जाता है और ये एक प्रकार का काउंटर TRACTION का भी काम करता है साथ में। ठीक है, अपनी बॉडी का वेट भी यहाँ पे लगता है और साथ में जो ये पुली का वेट है इसका भी वेट लग रहा है, यहाँ पे पेशेंट की बॉडी का भी वेट लगता है, दोनों साइड से काउंटर TRACTION भी लग रहा है इस पे। ठीक है, इस TRACTION को हमने क्या कहा, हैमिल्टन रसेल TRACTION। अब देखिए TRACTION से रिलेटेड और क्या MCQ बनते हैं, तो अच्छा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में पूछा भी जाता है TRACTION से रिलेटेड MCQ। तो देखिए TRACTION क्या होता है, apply pulling force to part of body. ठीक है, बॉडी पार्ट के ऊपर हम क्या करते हैं, पुलिंग फोर्स अप्लाई करते हैं, इसे हम क्या कहते हैं, TRACTION। Two four, uh, four prevent muscle bone movement, ठीक है। बोन मूवमेंट को यहाँ पे प्रिवेंट करने के लिए और प्रॉपर अलाइनमेंट में लिए, टू मेक प्रॉपर अलाइनमेंट, ठीक है। बोन का प्रॉपर अलाइनमेंट के लिए हम क्या करते हैं, TRACTION का यूज में करते हैं। अब देखिए TRACTION भी दो टाइप के होते हैं, एक होता है TRACTION, एक होता है काउंटर TRACTION। TRACTION, हम नॉर्मल TRACTION की बात करते हैं तो उसके अंदर क्या लगता है, बॉडी पर क्या, क्या करते हैं, वेट गेन किया जाता है, किसके द्वारा, पुली के द्वारा, ठीक है। पुली या फिर नीचे जो सैंड बैग है उसके द्वारा वेट अप्लाई किया जाता है बॉडी पे, वो होता है TRACTION। और इसके अंदर काउंटर TRACTION के अंदर क्या होता है, बॉडी का वेट एंड सैंड बैग, इन दोनों के बैग से जो बीच के अंदर यहाँ पे जो TRACTION लगेगा उसे हम क्या कहते हैं, काउंटर TRACTION। अब यहाँ पे MCQ बनता है इससे कि ये किस प्रकार का लो पे काम करता है, तो this is work on Newton's third law, ठीक है, न्यूटन्स थर्ड लॉ पे यहाँ पे काम में करता है। अब देख लीजिए स्केलेटल TRACTION और skintraction क्या होता है, skintraction and skeletal TRACTION। अब skintraction के अंदर क्या होता है, पुलिंग अप्लाइंग ऑन स्किन, ठीक है। स्किन के ऊपर हम क्या करते हैं, बैंडेज वगैरह से हम क्या करते हैं, TRACTION अप्लाई कर देते हैं, और ये क्या करेगी, जो बोन की मसल फेशिया है, ठीक है, उनको ये उनके अंदर क्या करेगी, TRACTION लाएगी, तो उससे क्या होगी, इनडायरेक्टली फोर्स किस पे पड़ेगा, बोन पे। तो ऐसे ये क्या करता है, skintraction वर्क करता है ऐसे। और यहाँ पे क्या करता है, डायरेक्ट बोन के अंदर हम क्या करते हैं, स्टैनमैन पिन, सैंड्स पिन, इन दोनों पिन की वजह से अपन क्या करते हैं, यहाँ पे पिन इंसर्ट करते हैं, ठीक है। पिन इंसर्ट करने के बाद में क्या किया जाता है, उसके ऊपर वेट लगाया जाता है और ये डायरेक्ट बोन को खींच लिया जाता है। तो ये एक प्रकार का क्या है, इन्वेजिव, और ये एक प्रकार का नॉन इन्वेजिव प्रोसीजर है, ठीक है। अब MCQ बनता है यहाँ से कि वेट कितना लगाते हैं हम इसकी, आ, स्केलेटल TRACTION में, तो वेट लगाते हैं हम 19 टू 80 केजी, 18 केजी, ठीक है। वेट कितना परफॉर्म करते हैं अपन, 19 टू 18 केजी। अगर यहाँ से समझ में नहीं आ रहा तो आपको ये करना है 10% ऑफ बॉडी वेट।
ठीक है, ten percent of body weight को हम काम में लेते हैं। ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, बट ये तो यहाँ से MCQ आया है। ठीक है, अब देखिए आपको नीचे यहाँ पे इमेज दी गई है, ये कौन सा इमेज का TRACTION है, गैलोज TRACTION। अब ये कहाँ पे यूज आता है, use for fracture of shaft of femur. ठीक है, ये यहाँ पे क्या है, शाफ्ट बोन है, फीमर का शाफ्ट कहाँ होता है, बीच में होता है। ठीक है, बाकी साइड में हेड होता है, बीच में शाफ्ट होता है। इस प्रकार से आपने बोन की स्ट्रक्चर पढ़ी होगी। तो इस शाफ्ट के अंदर क्या देखने को मिलता है, फ्रैक्चर देखने को मिलता है, तो इस प्रकार का TRACTION लगाया जाता है। ठीक है, इसे हम क्या बोलते हैं, ब्रायन TRACTION भी इसे हम कह सकते हैं। ठीक है, तो अब देखिए ये तो हो गया अपना स्किन के अंदर कितना अपन वेट लगाते हैं। अब हमें क्या करना है, पिन केयर करनी होती है। Pin care is the important for skeletal TRACTION. Pin care आपको करनी है डेली। और नेक्स्ट यहाँ पे आपसे पूछ ले कि skintraction में कितना वेट अप्लाई किया जाता है, तो 3.5 से 4.5 केजी। ये किसका बता रहा हूँ मैं, skintraction का। यहाँ पे मैंने आपको स्केलेटल का तो बता दिया था पूरा। आपको क्या करनी है, पिन केयर करनी है साथ साथ में। अब अगर एग्जामिनर आपसे MCQ पूछ ले कि विद इन 24 आवर्स पे आपको क्या देखने को मिला है, serous fluid, what is this meaning. अगर विद इन 24 आवर आपको सेरस फ्लूइड देखने को मिल रहा है तो मतलब नॉर्मल कंडीशन है, बट आफ्टर 24 आवर अगर सेरस फ्लूइड अगर कंटिन्यू तरीके से बन रहा है तो ये हो सकता है यहाँ पे इन्फेक्शियस कोई कंडीशन अराइज हो गई है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सर्जन्स को यहाँ पे इन्फॉर्म करना है, या फिर जो, अ, हेल्थ केयर प्रोवाइडर रहता है वो यहाँ पे काम अपना करेगा। ठीक है, अब देखिए TRACTIONS के कुछ टाइप्स होते हैं। ठीक है, अपनी तरफ से इनकी इमेजेस देखनी है, मैं भी अभी दिखाऊंगा, बट आपको भी इमेज देखनी है और हो सकता है यहाँ पे क्लियर ना दिखे आपको। ठीक है, तो फर्स्ट TRACTION का मैं नाम बता रहा हूँ आपको, बक्स TRACTION। इसके बाद में बक्स TRACTION कहाँ पे काम में लिया जाता है, टीबिया के फ्रैक्चर पे। ठीक है, लोअर लिम्ब, ये हो गया बक्स TRACTION। इसके बाद में रसेल TRACTION, ये किसके लिए काम में लिया जाता है, फीमर और नी फ्रैक्चर के लिए। कौन सा, Russell TRACTION। Next third one कौन सा है, डनलोप। अब डनलोप TRACTION को किस में काम में लिया जाता है, ह्यूमरस बोन के फ्रैक्चर में। अभी मैं इनकी इमेज दिखाऊंगा, बट आपको मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि थोड़ा आप अपनी तरफ से भी थोड़ा इमेज देखें, फुल एचडी में करके देख लेना, क्योंकि एग्जाम में आपके पास में थोड़ा मॉनिटर रहेगा तो आपको ज़्यादा विजिबिलिटी होगी उसकी। हो सकता है यहाँ पे वीडियो की क्वालिटी में थोड़ा फर्क पड़ जाए या फिर जो भी अपलोडिंग के टाइम पे कुछ इश्यू हो जाए तो। नेक्स्ट फोर्थ वन टाइप बताता हूँ मैं आपको, उसकी भी इमेज देखनी है, पेल्विक।
bone skintraction, ये कहाँ पे आएगा? पेल्विक फ्रैक्चर के केसेस में। Next fifth one, head, head holder skintraction, इसकी भी इमेज देखनी है आपको, ठीक है। सर्वाइकल रीजन के अंदर अगर फ्रैक्चर हो तो वहाँ पे ये काम में आता है। इसके बाद में आपको इमेज किसकी देखनी है, देखो ये देखो मैंने आपको जितने भी टाइप बताए हैं अभी, ठीक है, जितने भी टाइप बताए हैं सभी किसके टाइप है? skintraction के, ठीक है, सभी किसके टाइप है? skintraction के। कोई किसी और ये क्या है? नॉन इन्वेजिव, ध्यान में रखना, कंफ्यूज नहीं होना है अपने को, ठीक है। skintraction है, किसी प्रकार का इन्वेजन नहीं लगता है यहाँ पे, ठीक है। अब मैं आपको जो टाइप बता रहा हूँ वो कौन से आपको देखने हैं, स्केलेटल TRACTION के। स्केलेटल TRACTION में आपको क्या क्या देखना है, केवल इमेज देखनी है आपको। सबसे पहले आपको देखना है सर्वाइकल टोंग, मैं भी अभी इन सब की इमेज दिखाऊंगा, आपको भी देखना है। हेलो TRACTION, ये तो बहुत बार पूछा जाता है ये दोनों MCQ, बाकी इनमें से skintraction में भी इमेज देके MCQ पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो आपको ये मेनली दो यहाँ पे अपने स्केलेटल रीजन से आपको देखना है। अभी देखिए आपको जो इमेज दिख रही है ये कौन सी इमेज है, बक्स TRACTION की, ठीक है। बक्स TRACTION के मैंने आपको बताया था कहाँ पे काम में लेते हैं अपन, टीबियल रीजन में, ठीक है। टीबियल रीजन के फ्रैक्चर के अंदर सपोज यहाँ पे क्या है, टीबिया एंड फिबुला, ठीक है। अब टीबिया के अंदर क्या प्रकार का हो गया, कोई प्रकार फ्रैक्चर हो गया तो अपन क्या लगा देंगे यहाँ पे, skintraction लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पे किसी प्रकार का इन्वेजिव प्रोसीजर आपको नहीं देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जो टेन पाउंड्स का, अप्रोक्सीमेटली टेन पाउंड्स का इससे ज़्यादा वेट अपन अप्लाई नहीं करते हैं, जबकि यहाँ पे कितना कर सकते हैं अपन, फोर पॉइंट फाइव के जी तक वेट एप्लीकेशन अपन कर सकते हैं, क्योंकि ये skintraction है इसलिए। ये क्या करेगा, स्किन को बाहर की ओर खींचेगा, स्किन खींचेगी तो अंदर स्किन के अंदर क्या होता है, फेशिया होता है, तो ये फेशिया को भी बाहर, अब फेशिया किससे कनेक्ट रहता है, बोन से, तो बोन भी कैसी रहेगी, खिंची हुई मिलेगी आपको, ठीक है। और ये हॉरिजॉन्टल प्लेन के अंदर अफेक्टेड एक्सट्रीमिटी पे लगाया जाता है। Weight should be hang freely in the floor. ये MCQ बनता है कि जो, जो वेट आप लगाते हो वो फ्लोर पे टच नहीं रहना चाहिए, वो फ्रीली हैंग करते हुए रहना चाहिए। MCQ बनता है इससे, नर्सिंग केयर के अंदर बन सकता है, इससे MCQ बना भी है, आगे भी बन सकता है। नेक्स्ट, तो ऊपर वाला कौन सा है, बक्स TRACTION। अब बक्स TRACTION से मिलता जुलता कौन सा है, रसेल TRACTION, ठीक है, जो इमेज में आपको बताया गया था। अब रसेल और बक्स में इतना ही डिफरेंस है कि रसेल किसके लिए आता है, शाफ्ट ऑफ फीमर फ्रैक्चर के अंदर, ठीक है, और साथ साथ में नी फ्रैक्चर के अंदर भी इसको काम में ले सकते हैं। और यहाँ पे अपन क्या कर सकते हैं, यहाँ पे अपन कुछ, आ, कुछ डिवाइस लगाते हैं, ठीक है, इसकी वजह से क्या पैर को उठा हुआ रखना पड़ता है अपने को, ठीक है। ये दोनों डिफरेंस है बक्स में और रसेल में। बक्स किसके लिए, टीबिया के लिए। और ये देखिए ये जो TRACTION है ये कौन सा है, डनलोप TRACTION। यहाँ पे क्या है, ह्यूमरस बोन का क्या हो चुका है, फ्रैक्चर हो चुका है। और इसके लिए यहाँ पे क्या अपन स्केलेटल स्केलेटल TRACTION भी लगा सकते हैं, बट इन केस ऑफ अगर स्केलेटल TRACTION हम नहीं देते हैं तो डनलोप TRACTION को अपन skintraction में भी काउंट करते हैं। आल्सो स्केलेटल एंड स्किन, ठीक है, क्योंकि देखिए यहाँ पे स्केलेटल ट्रैक्शन भी लगाया गया है और साथ साथ में skintraction भी लगाया लगाया गया है। डिपेंड करता है कि फ्रैक्चर किस प्रकार का है, ठीक है। तो at the time of fracture भी अपन डिपेंड करके लगा सकते हैं कि अपने को TRACTION चाहिए कौन सा। नेक्स्ट, अब देखिए ये जो आपको इमेज देखने को मिल रही है, यहाँ पे क्या होता है, देखो पेल्विक रीजन होता है हमारा, ठीक है, यहाँ पे क्या है पेल्विक रीजन, पेल्विक फ्लोर वगैरह होता है यहाँ पे। अब यहाँ से क्या किया गया है, एक डिवाइस लगा के सीधा यहाँ पे पुली के द्वारा आपको क्या कर दिया गया है, यहाँ पे वेट एप्लीकेशन कर दिया गया है। तो ये कौन सा TRACTION है, पेल्विक skintraction। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखिए आपको एक महिला की इमेज देख, दिख रही होगी यहाँ पे, और यहाँ पे इसके क्या लगाया गया है, एक यहाँ पे TRACTION लगाया गया है इसके हेड को। अब ये कौन सा TRACTION है, हेड होल्डर skintraction, ध्यान में रखना, ठीक है। अभी मैं आपको जो बता रहा हूँ वो कौन से आएंगे, स्केलेटल TRACTION के एग्जाम्पल आएंगे। अब ये देखिए, ये इमेज जो बताई गई है ये क्या है, सर्वाइकल टोंग, ठीक है। अगर सर्वाइकल के अंदर देखो यहाँ पे अगर आपको देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पे क्या है फ्रैक्चर आपको दिखाई दे रहा है, तो इसको अगर यहाँ पे मूवमेंट नहीं करना चाहिए। सर्वाइकल रीजन में क्या होता है, अपने जो ब्रीथिंग वगैरह करने के लिए जो मेन रिस्पॉन्सिबल नर्व्स होती है वो कहाँ प्रेजेंट रहती है, सी अपने सी टू सी थ्री वगैरह के अंदर, ठीक है। अगर इनमें फ्रैक्चर हो जाएगा तो अपना सर्कुलर रेस्पिरेटरी कोलैप्स हो सकता है, इसलिए काफ़ी डेंजरस फ्रैक्चर होता है सर्वाइकल, ठीक है। तो आपको अगर इससे MCQ बनता है सर्वाइकल फ्रैक्चर से, तो आपको क्या असेस करना है, ब्रीथिंग पैटर्न असेस करना होता है पेशेंट का, क्योंकि सर्वाइकल रीजन में अगर फ्रैक्चर होगा तो सीधा सीधा आपके इफेक्ट होगा ब्रीथिंग पैटर्न, ठीक है। तो यहाँ से आप नर्सिंग प्रायोरिटी असेसमेंट के अंदर MCQ बनता है ऐसा वाला, ये भी ध्यान में रखना, ठीक है। बाकी यहाँ पे जो है वो वेट एप्लीकेशन किया जाता है। नेक्स्ट, तो देखिए ये MCQ तो बहुत बार पूछा गया है, बहुत बार एग्जाम में डायरेक्ट MCQ ऐसा इमेज नहीं देके आपको डायरेक्ट इस इमेज, इस इक्विपमेंट की इमेज दे देंगे या फिर आपको पेशेंट के साथ में इमेज दे देंगे। तो ये कौन सा TRACTION है, halo traction, okay, halo traction इस प्रकार का होता है भाई, ध्यान में रखना। हेड होल्डर skintraction अलग होता है और हेलो TRACTION दोनों अलग अलग होता है। नेक्स्ट MCQ अपना आज का, the response shown by adult in the following picture is, इस पिक्चर के अंदर जो एडल्ट से जो रेस्पॉन्स आपको देखने को मिल रहा है वो किस प्रकार का है, flexor plantar reflex, Babinski reflex, ankle reflex या फिर नी जर्क रिफ्लेक्स, कौन सा रिफ्लेक्स है ये?
तो देखिए यहाँ पे आपको क्या दिखाया गया है, देखो यहाँ पे एग्जामिनर के हाथ में क्या है, एक टोंग है और इसने क्या किया है, आप इसने एक प्रोसीजर यहाँ पे परफॉर्म किया है और आपको देखने को मिला है कि जो प्लांटर सरफेस है इसका वो कैसा देखने को मिल रहा है, फ्लेक्स देखने को मिल रहा है। तो ये क्या हो गया, इसका क्या आंसर बनेगा, फ्लेक्सर प्लांटर रिफ्लेक्स। ठीक है, ये कौन सा रिफ्लेक्स है, फ्लेक्सर प्लांटर रिफ्लेक्स। तो यहाँ पे इस रिफ्लेक्स में आपको क्या देखने को मिलता है, टोज गो डाउन। ठीक है, जो आप जो एग्जामिनर ने इस प्रकार से यहाँ पे स्ट्रोकिंग करते हुए ऊपर गया और यहाँ पे आपको देखने को मिला कि क्या देखने को मिला यहाँ पे, तो यहाँ पे फ्लेक्शन देखने को मिला किसका, टोज का। तो ये कौन सा रिफ्लेक्स हो गया, फ्लेक्सर प्लांटर रिफ्लेक्स। अब देखिए नीचे रिफ्लेक्स देखने को मिला है बेबिंस्की रिफ्लेक्स। तो बेबिंस्की रिफ्लेक्स से MCQ क्या, क्या बनता है कि ये क्या होता है। सबसे पहले तो Babinski reflex means greater toe, greater toe का यहाँ पे क्या देखने को मिलता है, डोर्सिफ्लेक्शन। जिस प्रकार से देखिए ये एक इमेज दिखाई गई है और यहाँ पे आपको जो ग्रेटर टो है वो बाहर की साइड में देखने को मिले, ठीक है, बाकी की फिंगर इंटर साइड में और ग्रेटर टो बाहर की साइड में, तो ये क्या है, बेबिंस्की रिफ्लेक्स। ये देखिए आपके सामने दो इमेज है। तो फर्स्ट वन कौन सा है, देखिए normal plantar response. Normal plantar response किस प्रकार का होना चाहिए, इस प्रकार का, ठीक है, टोज डाउन फ्लेक्शन। अब अगर अपन क्या करते हैं, प्लांटर रिफ्लेक्स चेक करते हैं और एक्सटेंसर प्लांटर रिस्पॉन्स देखने को मिलता है, ठीक है, फैनिंग टोज आउट, ठीक है, टोज का आपको क्या देखने को मिल रहा है, आउटवर्ड देखने को मिल रहा है, बाकी की जो, अ, फिंगर्स है वो कैसे देखने को मिल रही है, फ्लेक्स देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये कौन सा कंडीशन होता है, एबनॉर्मल। एबनॉर्मल किस में होता है, ये एडल्ट में, एंड नॉर्मल किस में होता है, न्यू बॉर्न में, यही ध्यान में रखना। ये देख लीजिए, ये क्या है, बेबिंस्की रिफ्लेक्स, एक है नेगेटिव रिफ्लेक्स, एक है पॉजिटिव रिफ्लेक्स। अगर बेबिंस्की रिफ्लेक्स पॉजिटिव आता है किसमें, एडल्ट में, तो ये क्या होता है, एबनॉर्मल। और ये बेबिंस्की रिफ्लेक्स अगर पॉजिटिव आता है किसमें, न्यू बॉर्न में, तो ये क्या कंडीशन है, नॉर्मल, ठीक है। न्यू बॉर्न में नॉर्मल होता है 2 ईयर तक, ठीक है। और बाकी एडल्ट के अंदर ही अगर ऐसा देखने को मिले तो ये एबनॉर्मल है। एडल्ट में नेगेटिव होना चाहिए बेबिंस्की रिफ्लेक्स, तो मतलब क्या है, अपना जो न्यूरोमस्कुलर जो रीजन है वो अच्छे से काम कर रहा है, ठीक है। और टेस्ट अपन इस प्रकार से करते हैं, ठीक है। अगर इसका आपको वीडियो भी दिखाया जाए तो आपको कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट MCQ अपना, okay, this is the ankle reflex.
ये क्या है, एंकल रिफ्लेक्स। अपन यहाँ पे क्या करते हैं, हैमर से यहाँ पे हमने क्या किया, प्रेस किया और एंकल का क्या देखने को मिलेगा, फ्लेक्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। ये कौन सा हो गया, एंकल रिफ्लेक्स। नेक्स्ट आपको ये इमेज दिखाई गई है, ठीक है। यहाँ पे क्या किया हमने, नी के ऊपर हमने क्या किया, स्टॉकिंग किया अपन ने, ठीक है, हैमर से, और पैर कैसा देखने को मिला, आउटवर्ड के अंदर, ठीक है। पैर कैसा हो गया, आउटवर्ड के अंदर, तो यहाँ पे भी क्या हो गया, ये एक नॉर्मल कंडीशन होती है, ठीक है। यह होता है अपना knee jerk reflex. Next MCQ अपना, the physician is examining the patient's abdomen to diagnose possible. ये फिजिशियन है, फिजिशियन का ये हैंड है यहाँ पे, और ये एग्जामाइन कर रहा है पेशेंट के एब्डोमेन को। ये क्या एग्जामाइन कर रहा है, ठीक है, ये आपसे MCQ पूछा गया है। कुलेन साइन को देख रहा है, अल्सरेटिव कोलाइटिस को पता लगा रहा है, अपेंडिसाइटिस का पता लगा रहा है, या फिर डाइवर्टिकुलाइटिस का पता लगा रहा है। तो ये देखिए एग्जामिनर क्या असेस कर रहा है, मैकबर्नी पॉइंट को। यहाँ पे कौन सा पॉइंट होता है, एमसी बर्नी पॉइंट। अब एमसी बर्नी पॉइंट रीजन में क्या होती है, अपेंडिक्स, ठीक है। अभी मैं आपको एग्जैक्ट लोकेशन बताऊंगा अपेंडिक्स की, बट मैं एमसी बर्नी पॉइंट में अगर आपको चेक करना तो आपको क्या चेक करोगे, अपेंडिक्स को ही आप चेक करोगे। तो अपना आंसर क्या होगा, अपेंडिसाइटिस, ठीक है। तो देखिए अपेंडिसाइटिस से क्या MCQ बनते हैं, तो ये सबसे पहले इसकी अपेंडिक्स की पोजीशन क्या होती है, ये एग्जाम में पूछा गया है। अपेंडिक्स की पोजीशन क्या होती है, रेट्रोसेकल पोजीशन, ठीक है। कौन सी पोजीशन होती है, रेट्रोसेकल पोजीशन। अब अपेंडिक्स के अंदर इन्फेक्शन इन्फ्लामेशन हो जाएगा तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, अपेंडिसाइटिस। अब देखिए most common type of appendicitis, appendicitis का मोस्ट कॉमन कॉज क्या हो सकता है, तो ये आपको देखने को मिलेगा कैल्सिफाइड स्टोन, जो किसके साथ, किसकी वजह से देखने को मिल रहा है, फीकल मैटर, ठीक है। अगर फीकल मैटर अपेंडिसाइटिस में अंदर चला जाए तो वो क्या कर देगा, एक स्टोन जैसी स्ट्रक्चर बना देगा वहाँ पे, नहीं तो क्या कर देगा, इन्फेक्शन इन्फ्लामेशन कर देगा, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या हो जाएगा, फीकल मैटर क्या कर सकता है, आपने अपेंडिसाइटिस कोज कर सकता है। अपेंडिसाइटिस की कॉम्प्लिकेशन क्या होती है, पेरिटोनाइटिस।
क्या कॉम्प्लिकेशन होती है? पेरिटोनाइटिस। ये भी एमसीक्यू पूछा गया है। जब ब्रस्ट आउट हो जाती है, अपेंडिसाइटिस फट जाती है, तो जो पेरिनियम वगैरह रीजन होता है उसको ये अफेक्ट करती है, वहाँ पे इन्फेक्शन इन्फ्लामेशन कॉज कर देती है। तो ये अपना आंसर क्या हो गया यहाँ पे? पेरिटोनाइटिस। अब देखिए अपेंडिसाइटिस के साइन एंड सिम्टम, बहुत सारे साइन सिम्टम होते हैं, अभी अपन वन बाय वन को डिस्कस करेंगे, ठीक है। सबसे पहला एनोरेक्सिया, ठीक है, एनोरेक्सिया देखने को मिलेगा, लैक ऑफ एपेटाइट देखने को मिलेगा। इसको अपन क्या बोलते हैं? एनोरेक्सिया देखने को मिलता है पेशेंट के अंदर, वोमिटिंग देखने को मिलते हैं। इस साइन को हम स्पेशलाइज नाम देते हैं हैमबर्गर साइन, ठीक है। इस साइन को हमने क्या नाम दिया? हैमबर्गर साइन। इसके अंदर पेशेंट को जो है वो एनोरेक्सिया देखने को मिलता है। इसके बाद में क्या देखने को मिलता है आपको? रीबाउंड टेंडरनेस। ये क्या होता है? Pain upon removal of pressure. हम क्या करते हैं, मैकबर्नी पॉइंट के अंदर हमने क्या किया, हाथ का प्रेशर लगा के रखा, फिंगर्स का प्रेशर लगा के रखा, तो वहां पे क्या होता है, पेशेंट को पेन रिलीफ होता है, ठीक है। जैसे ही पेन अपने हाथ हटाया, वहां पे पेशेंट का जो रिबाउंड टेंडरनेस अकर हो गई और यहाँ पे उसको पेशेंट को वापस पेन होने लग गया। तो इस साइन का भी एक स्पेशली नाम दिया हमने, ये कौन सा साइन है? ब्लूमबर्ग साइन। ये भी पूछा जाता है एग्जाम के अंदर, ध्यान में रखना। अपेंडिसाइटिस के साइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, या तो आपको डायरेक्ट इमेज दे देंगे जिस प्रकार से ये एमसीक्यू है, या आपको इन साइन का स्पेशली आपको दिखा देंगे। और क्या देखने को मिल सकता है यहाँ पे? एब्डोमेन का डिस्टेंशन देखने को मिल सकता है, ठीक है, पैरालाइटिक इलियस देखने को मिल सकता है, और क्या लो ग्रेड फीवर के साथ में इलेवेटेड ल्यूकोसाइट, डब्ल्यूबीसी का काउंट यहाँ पे बढ़ा हुआ देखने को मिलेगा। अब और क्या साइन इंपॉर्टेंट होता है यहाँ पे देखिए, एक नेक्स्ट साइन आपको देखने को मिलता है ओरे, ओरे रोजानोवा साइन। तो ये क्या देखने को मिलेगा, जब हम pain increase with MC Burney point palpation, ठीक है, एमसी बर्नी पॉइंट के पाल्पेशन से क्या होगा, पेन बढ़ रहा है, ठीक है। ऐसा नहीं कि सारे के सारे साइन देखने को मिलेंगे भाई, कहीं कभी तो आप बोल रहे हो पाल्पेट करते हैं तो पेन कम होता है, कभी आप बोल रहे हो पाल्पेट करते हो तो पेन ज़्यादा होता है। ऐसा नहीं कि भाई रिबाउंड टेंडरनेस और ये दोनों साइन साथ में देखने को मिलेंगे, कुछ पेशेंट में ये भी देखने को मिला है और कुछ पेशेंट में ये भी देखने को मिला है, इसलिए साइन में इंक्लूड किया गया है। और नेक्स्ट आपको साइन देखने को मिलेगा एक डनफी साइन।
डनफी साइन में क्या होता है, पेशेंट को अगर कफ आए, कफिंग आए, खांसी आए, तो खांसी के साथ में राइट लोअर क्वाड्रेंट में क्या होता है, पेशेंट को पेन होता है, इसे हम क्या बोलते हैं, डनफी साइन। नेक्स्ट साइन क्या देखने को मिलता है, कोचर साइन, ठीक है, कोचर्स साइन। अब देखिए कोचर साइन में क्या होता है, pain start at umbilical part then transfer to right iliac part, ठीक है। सबसे पहले पेन कहाँ अकर हुआ, अम्बिलिकल पार्ट में अकर होता है, उसके बाद में राइट इलायक पार्ट के अंदर जो पेन का ट्रांसफर होता है, इसे हम क्या बोलते हैं, कोचर साइन या फिर कोकर साइन, जो भी आपका प्रोनाउंसिएशन रहता है इसके अंदर। नेक्स्ट काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट साइन होते हैं, पोजेस साइन, ठीक है, इसका तो आपने नाम सुना ही होगा, पोजेस साइन। लेग का एक्टिवली अपन क्या करें, एक्सटेंशन करते हैं ना, तो पेशेंट में क्या देखने को मिलता है, passively flexion due to Pozze muscle pain, ठीक है। यहाँ पे जो पोजेस मसल होती है पैर के अंदर, क्या फीमर वाली साइड के अंदर, तो यहाँ पे क्या देखने को मिलता है, पेन देखने को मिलता है, तो ये कौन सा साइन हो गया, पोजेस साइन। नेक्स्ट साइन का क्या नाम है, ऑब्टूरेटर साइन। ये भी किसमें होता है, अपेंडिसाइटिस में। तो देखिए इसमें क्या करते हैं अपन, हिप का क्या करते हैं, इंटरनल रोटेशन, तो क्या होता है पेशेंट को पेन होता है, पेन होता है। क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पे ऑब्टूरेटर जो नर्व होती है वो कंप्रेस हो जाती है, ठीक है, इसके लिए इसको हम क्या बोलते हैं, ऑब्टूरेटर साइन। अब इसके बाद में देखिए एक साइन और हमें देखने को मिलता है, ये कौन सा साइन होता है, ये होता है रोजिंग साइन, ठीक है। इस साइन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं, तभी इनको मैं इतना डिस्कस कर रहा हूँ, नहीं तो मैं इसका केवल आपको नाम देके कंप्लीट कर सकता था, क्योंकि बट एग्जाम में इनकी डेफिनेशन भी कई बार पूछी जाती है, तो दो मिनट आपको एक्स्ट्रा लग जाएंगे मगर आपका टॉपिक क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए रोविंग साइन काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि देखिए यहाँ पे अपन कुछ ऐसा करते हैं तो थोड़ा इसका अपोजिट एक्शन होता है, ठीक है। रोजिंग साइन में क्या करते हैं, डीप पाल्पेशन करते हैं। कहाँ करते हैं, लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट में। अब देखो ये अपना क्या है, right left lower quadrant, right lower quadrant, appendix में होती है राइट लोअर क्वाड्रेंट में, और हम कहाँ कर रहे हैं, लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट में हम क्या करते हैं, पाल्पेट कर रहे हैं। अब इस पाल्पेशन की वजह से।
Pain increase in right lower quadrant, ठीक है। यहाँ पे हमने पाल्पेट किया अपनी फिंगर से, पेन कहाँ बढ़ गया, राइट लोअर क्वाड्रेंट रीजन में अगर पेन बढ़ गया तो ये कौन सा साइन होता है, रोवजिंग साइन, ठीक है। तो सारे साइन इंपॉर्टेंट है, अपेंडिसाइटिस टॉपिक भी अपना इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान में रखना। तो लीजिए अब आपको थोड़ा इसका इमेज भी दिखा देते हैं। तो ये कौन सा है, देखो रीबाउंड टेंडरनेस में मैंने आपको क्या बताया, अगर आप क्या करोगे प्रेशर लगाओगे तो पेन कम होगा, प्रेशर छोड़ते ही पेन शुरू हो जाएगा। ये क्या कहलाता है, रीबाउंड टेंडरनेस। ये कौन सा साइन है, देखिए रोवजिंग साइन, ठीक है। हमने लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट के हमने अंदर हमने क्या किया, पाल्पेट किया, तो यहाँ पे पेन कहाँ हो रहा है, राइट लोअर क्वाड्रेंट के अंदर। ये कौन सा साइन है, रोवजिंग साइन। अभी क्या है, पोजेज साइन। हमने क्या किया, एक्टिवली हमने क्या किया, पैर का एक्सटेंशन किया, तो यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा पेशेंट को, यहाँ पे क्या होता है, पेन होता है, तो इसकी वजह से पेशेंट क्या करेगा, पैसिवली फ्लेक्शन करने का वापस काम में करेगा, ठीक है। ये कौन सा होता है, पोजेज साइन। नेक्स्ट कौन सा है, एब्टूरेटर साइन। जब हमने क्या किया, इंटरनल रोटेशन का आउटवर्ड साइड में, अ, रोटेशन किया इंटरनल, ठीक है, ऑब्टूरेटर पार्ट का, तो यहाँ पे क्या होता है, ऑब्टूरेटर नर्व कंप्रेस होती है और वहाँ पे होता है पेन, ठीक है। तो ये क्या होता है, obturator sign. Okay, position during appendicitis. अगर अपेंडिसाइटिस है पेशेंट को तो क्या पोजीशन दोगे, राइट, राइट साइड लाइन दे सकते हो और यहाँ पे सेमी फाउलर पोजीशन दे सकते हो पेशेंट को कंफर्ट प्रोवाइड करवाने के लिए। नेक्स्ट MCQ बनता है avoid heat application. Heat application क्या करना है, अवॉइड करना है, इससे क्या हो सकता है, अपेंडिक्स जो है वो ब्रस्ट आउट हो सकती है। दूसरा और क्या MCQ बनता है, avoid laxative enema to prevent bowel rupture. Laxative enema दे, नहीं देते हैं क्योंकि एनेमा दोगे तो क्या होगा, बोवेल मूवमेंट बढ़ जाएगा, तो यहाँ पे इंजरी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। पेशेंट को क्या रखना है, एनपीओ रखना है, क्योंकि कभी भी सर्जरी कर, सर्जरी करनी पड़ेगी, अपेंडिक्टोमी करनी पड़ेगी यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए अगर यहाँ पे जो है वो अपेंडिसाइटिस, अपेंडिक्स ब्रस्ट हो गई है तो यहाँ पे आपको एक ड्रेन डालना पड़ेगा। वो कौन सा ड्रेन होता है, पेनरोज ड्रेन। आपने देखा होगा ये क्या है, स्टमक, स्टमक के बाहर यहाँ पे ट्यूबिंग के साथ में यहाँ पे ऐसे गोल गोल एकदम ऐसे ड्रम जैसा आपको यहाँ पे, अ, एक ड्रेन लटकता हुआ दिखाई देता है दोनों साइड में, ठीक है। पेशेंट के अपेंडिक्स साइड में एक, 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 एक साइड लगा दोगे तो काम चल जाएगा, और कुछ और कंडीशन होती है एब्डोमिनल सर्जरी में अपन दो साइड भी लगाते हैं, ठीक है। तो ये कौन सा ड्रेन होता है, पेनरोज ड्रेन, ठीक है। इनकी इमेज अपन देखेंगे, ये कौन सा ड्रेन होता है, पेनरोज ड्रेन अपन लगा सकते हैं फॉर फर्स्ट ट्वेल्व आवर के अंदर। अगर सर्जरी नहीं कर रहे हैं अभी, उससे सर्जरी करने से पहले प्रिवेंशन के लिए अंदर काम में ले सकते हैं।
अब देखिए एक और इंपॉर्टेंट एमसीक्यू एमसीक्यू बनता है, वो क्या बनता है देखो, एल्वाराडो स्कोर, काफी अच्छा एमसीक्यू है। देखो पेन मैनेजमेंट के लिए यहाँ पे अपन क्या करते हैं, एल्वाराडो स्कोर को अपन भाई अपन देखते हैं pain manage Wong Baker facial rating scale वगैरह सब पेन मैनेजमेंट के लिए होते हैं। बट देखो एक स्कोर होता है कौन सा, Alvarado score. This is used for assessment of severity of appendix. ठीक है, अपेंडिक्स की सीवियरिटी को असेस करने के लिए क्या स्कोर को हम काम में लेते हैं, एल्वाराडो स्कोर। अच्छा एमसीक्यू है, नया एमसीक्यू है, हो सकता है एम्स आपसे पूछ ले। नेक्स्ट एमसीक्यू अपना, अच्छा ऑप्शन के अंदर देखिए आपको ये साइन भी देखने को मिल सकते हैं अपेंडिसाइटिस में, कुलेन साइन और ग्रे टर्नर साइन। ठीक है, ये दोनों साइन इसमें देखने को मिलेंगे आपको, दोनों साइन तो पेनक्रियाटिक इंजरी के अंदर। ठीक है, तो ये कौन सा साइन है, कुलेन साइन, जो क्या है पेरी अम्बिलिकल रीजन के साथ में, पेरी पेरी अम्बिलिकल रीजन के अंदर आपको ब्लूइश डिस्कलरेशन देखने को मिलता है, और ग्रे टर्नर साइन में क्या होता है, फ्लैंक रीजन के अंदर। ठीक है, फैन फ्लैंक रीजन के अंदर आपको क्या देखने को मिलता है, ब्लूइश डिस्कलरेशन देखने को मिल रहा है यहाँ पे। तो ये क्या हो गया, ग्रे टर्नर साइन और Cullen sign. Next, what is this, इसे हम क्या कहते हैं, डायवर्टिकुलाइटिस। ठीक है, डायवर्टिकुलाइटिस के अंदर क्या होता है, डायवर्टिकुला बन जाते हैं। ठीक है, ऐसे ऐसे होल्स देखने को मिलेंगे आपको। ये क्या है, डायवर्टिकुलाइटिस। अब इससे क्या एमसीक्यू बनता है, देखो यहाँ भी एमसीक्यू बनता है कि मोस्ट कॉमन कहाँ देखने को मिलेगा, तो मिलता है ये सेगमॉइड कोलन में। नेक्स्ट, अब ये इमेज किसकी है, तो देखिए यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलता है, अल्सर देखने को मिले हैं, देखो आपको, ठीक है, खूब सारे अल्सर देखने को मिले हैं। तो ये क्या है, अल्सरेटिव कोलाइटिस। तो देखिए अल्सरेटिव कोलाइटिस किसका पार्ट होता है, इन्फ्लामेटरी बोवेल डिजीज का पार्ट होता है। इसके अंदर दो कंडीशन आती है, एक आती है अल्सरेटिव कोलाइटिस, एक आती है क्रॉन्स डिजीज। ये इमेज देख के आपके दो तीन एमसीक्यू ठीक हो जाएंगे, करेक्ट हो जाएंगे। तो देखिए अल्सरेटिव कोलाइटिस जो होता है वो हमेशा कहाँ प्रेजेंट रहता है, डिस्टल कोलन पार्ट के अंदर होगा, और क्रॉन्स डिजीज है जो है वो कहीं भी अपीयर हो सकती है। ठीक है, फर्स्ट इनका डिफरेंस तो आप यहीं पता लगा सकते हो। सेकंड आपको मैं बताऊं तो अल्सरेटिव कोलाइटिस, इधर मैं लिख लेता हूँ क्या, क्रॉन्स डिजीज।
तो देखो ये क्या करती है, कंप्लीट जीआई ट्रैक्ट को अफेक्ट करती है, बट यहाँ से MCQ बनता है कि मोस्ट कॉमन किसको अफेक्ट करती है, तो मोस्ट कॉमन अफेक्ट करेगी ये टर्मिनल इलियम पार्ट को। ये MCQ पूछा हुआ है एम्स में कि most common affected part in Crohn's disease कौन सा है। ऑप्शन दे दिया आपको, सारे ऑप्शन सभी में करता है क्योंकि वो जीआई ट्रैक्ट यहाँ पे अफेक्ट होती है, तो मोस्ट कॉमन में कहाँ होता है, टर्मिनल इलियम सबसे ज़्यादा अफेक्ट होता है। अब बात करूँ मैं इसके साइन एंड सिम्टम की, तो यहाँ पे क्या देखने को मिलता है, severe colicky and cramping pain, ठीक है, आफ्टर ईटिंग मील। ये कब देखने को मिलेगा, आफ्टर ईटिंग मील। पेशेंट को क्या होगा, सीवियर पेन यहाँ पे देखने को मिलेगा, डायरिया देखने को मिलेगा, एनोरेक्सिया नर्वोसा, डायरिया होगा तो क्या होगा, वेट लॉस होगा, डिहाइड्रेशन होगा, इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस होगा, ये सारे सिम्टम तो कॉमन है। ये तो अगर कोई, कोई भी जीआई प्रॉब्लम होती है तो ये सब साइन देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट क्या देखने को मिल सकता है, स्टेटोरिया। नेक्स्ट इसका देखो MCQ क्या बनेगा, कंफर्मेटरी डायग्नोसिस। कंफर्मेटरी डायग्नोसिस करना है आपको किसका, क्रॉन्स डिजीज का। तो किस प्रकार से करोगे, एंडोस्कोपी और बायोप्सी से। ये दोनों पार्ट क्या है, कंफर्मेटरी डायग्नोसिस कर पाएंगे, ठीक है। इसके बाद में देखिए एक और टेस्ट करते हैं हम इसमें, क्या, faecal fat test. Faecal fat test क्यों करते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है अपने को, स्टेटोरिया, फैट अपने को देखने को मिल रही है, तो आप फीकल फैट टेस्ट भी कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ से इंपॉर्टेंट MCQ एक और बनता है, वो कौन सा होता है, स्ट्रिंग साइन, ठीक है। स्ट्रिंग साइन किसमें देखने को मिलता है, तो क्रॉन्स डिजीज के अंदर, ठीक है। स्ट्रिंग जैसी स्ट्रक्चर यहाँ पे किसकी बन जाएगी, इलियम पार्ट की, ठीक है। स्ट्रिंग मतलब थोड़ा ऐसे घुमावदार जैसी स्ट्रक्चर देखने को मिलती है किसमें, इलियम पार्ट में, ठीक है। इलियम पार्ट में डिजीज कंडीशन होगी मोस्टली कहाँ पे, टर्मिनल। तो ये कुछ MCQ हैं किससे रिलेटेड, अपने क्रॉन्स डिजीज से रिलेटेड MCQ होते हैं, ठीक है। अब इसका आप ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हो, लेक्सेटिव वगैरह प्रोवाइड करवा दोगे अगर यहाँ पे जो, या सॉरी ट्रीटमेंट नहीं, इसके अंदर आपको क्या करना है, अवॉइड लेक्सेटिव, क्योंकि ऑलरेडी डायरिया हो रहा है तो आपको क्या करना है, लेक्सेटिव्स का आपको अवॉइड करना है, क्योंकि ये साथ में डायरिया के साथ में क्या कर देगा, ये बोवेल को भी ये इरिटेट करेगा। साथ में आपको विटामिन बी ट्वेल्व और विटामिन बी, विटामिन के के आपको क्या देने हैं, इंजेक्शन देने हैं, क्योंकि विटामिन के वगैरह कहाँ रहता है, लार्ज इंटेस्टाइन में रहता है, ठीक है। एब्जॉर्प्शन कहाँ होता है, लार्ज इंटेस्टाइन से हो सकता है, बी विटामिन बी के, विटामिन के एंड बी ट्वेल्व, तो ये भी ध्यान में रखना, MCQ बनता है इनसे। और डाइट कैसी दोगे, तो इनमें हम जो डाइट प्रोवाइड करवाते हैं वो कैसी प्रोवाइड करवाते हैं, लो रेसिड्यू डाइट, ताकि जो डायरिया है वो कंट्रोल हो। अब हम बात करते हैं किसकी, अल्सरेटिव कोलाइटिस की। तो दोनों ही किसका पार्ट है, इन्फ्लेमेटरी बोवेल डिजीज का पार्ट है। अब हम डिस्कस करेंगे अल्सरेटिव कोलाइटिस का।
तो इसके अंदर मोस्ट कॉमन अफेक्टेड पार्ट कौन सा होता है? रेक्टम। ये MCQ यहाँ से बनता है। इन्फेक्शन कहाँ से कहाँ तक पहुँचता है? तो देखो रेक्टम यहाँ पे मोस्ट कॉमन अफेक्ट हुआ रेक्टम से अपवर्ड पार्ट में, रेक्टम टुवर्ड अपवर्ड। यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा आपको? ब्लीडिंग लीजन्स, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है? अल्सर हो रहा है। नेक्स्ट, अब देखो ये MCQ बनता है यहाँ से स्कार फॉर्मेशन, क्योंकि ओनली स्कार फॉर्मेशन किसमें होता है? अल्सरेटिव कोलाइटिस में होता है। तो आपको अगर ऑप्शन दे दे कि कौन सी डिजीज में अल्सरेटिव कोलाइटिस में एक दो चीजें और, तो आपको पता होना चाहिए कि स्कार फॉर्मेशन कहाँ होगा, क्रोन्स डिजीज में। अब जब स्कार बन जाएगा तो क्या होगा? एलास्टिसिटी कम हो जाएगी। अब एलास्टिसिटी कम हो जाएगी तो क्या हो जाएगा? पेशेंट के अंदर एब्जॉर्ब प्रॉपर तरीके से एब्जॉर्प्शन नहीं कर पाएगा, ठीक है। और most common chance to occur colon cancer, ये भी MCQ बनता है कि अल्सरेटिव कोलाइटिस से क्या है कि कोलन कैंसर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, जबकि क्रोन्स डिजीज के अंदर ऐसा कुछ नहीं होता है, अपन मेडिकली इसको ट्रीट कर सकते हैं। साइन एंड सिम्टम की मैं बात करूं तो क्या होगा? सीवियर डायरिया, इसके साथ में ब्लडी स्टूल, इसके साथ में वाटरी स्टूल, वाटरी या फिर म्यूकोइड, ये तीनों क्या है इसके कार्डिनल साइन। MCQ यहां से भी बनता है। अब देखिए इन दोनों से एक एक MCQ और बनता है, वो मैं आपको बताना भूल गया, अभी डिस्कस कर लेते हैं। इन दोनों में क्या है कि अल्सरेशन होता है, ठीक है। अल्सरेटिव कोलाइटिस में भी अल्सर बनते हैं और कोलन, अ, क्रोन्स डिजीज में भी अल्सर बनते हैं कभी-कभी, ठीक है। तो देखिए क्रोन्स डिजीज में जो अल्सर बनते हैं उनको हम क्या कहते हैं, ठीक है, एप्थस अल्सर, ठीक है। एप्थस अल्सर किसमें बनते हैं? क्रोन्स डिजीज में। और अल्सरेटिव कोलाइटिस में जो अल्सर बनेंगे उनको हम क्या कहते हैं? तो कॉलर बटन अल्सर। ये मैंने आपको इससे पहले वाली जो इमेज दिखाई थी ऊपर, मैंने आपको जिसके अंदर पूरा बोवेल के अंदर क्या हो रहा है, अल्सरेशन हो रहा है, तो वो कैसा पैटर्न था? कॉलर बटन अल्सर पैटर्न था वो, ठीक है। तो यहाँ पे अपना ये दोनों टॉपिक भी कंप्लीट होते हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये दोनों भी।
नेक्स्ट MCQ आप सभी के सामने, नेम द मैन्यूवर। ये जो मैन्यूवर आपको दिखाया गया है इमेज में, ये क्या है, कौन सा मैन्यूवर है? ऑप्शंस आपके सामने, Semont manoeuvre, Heimlich manoeuvre, Epley manoeuvre या फिर चौक मैन्यूवर। तो देखो ये तो आपको इमेज देखते ही समझ में आ गया होगा कि ये कौन सा मैन्यूवर है। तो ये एक प्रकार का क्या है, हेमलिच मैन्यूवर है। क्या काम करता है, किसके अंदर काम में आता है, तो used for clear airway obstruction. Airway के ऑब्स्ट्रक्शन को यहाँ पे क्लियर करना होता है, एज ए फर्स्ट एड के हिसाब से ये काम में लिया जाता है। इसके अंदर देखो यहाँ पे पर्सन क्या कर रहा है, ये एक अपनी फिस्ट बना रहा है। फिस्ट बना के ये कहाँ डाल रहा है, लोअर जिपोइड पोर्शन के अंदर यहाँ पे क्या कर रहा है, ये वहां पे इसको फोर्सफुल देता है ताकि क्या है कि पर्सन को जो है वो चोक हुआ है वो बाहर आए, ठीक है। रिब केज के अंदर, लोअर रिब केज के अंदर यहाँ पे, आ, थंब वगैरह डाल के यहाँ पे क्या करता है, फिस्ट बना के ऐसा झटके देता है, लाइक जो फोर्सफुली यहाँ पे एब्डोमेन को यहाँ पे क्या करता है, फोर्सफुली कॉन्टेक्ट करता है। तो वो क्या होता है, ये कौन सा प्रोसीजर है, हेमलिच मैन्यूवर। अब देखिए आपको इमेज दिखाता हूँ मैं किसकी, सिमोंट मैन्यूवर की। तो ये जो आपको सामने जो इमेज दिख रही है ये कौन सी इमेज है, this is known as Semont manoeuvre. कौन सा मैन्यूवर है, सिमोंट मैन्यूवर। अभी सिमोंट मैन्यूवर क्या होता है, तो इसके अंदर क्या होता है, used to cure benign paroxysmal positional vertigo, ठीक है। इसको हम क्या किसमें काम में लेते हैं, पोजिशनल वर्टिगो को ट्रीट करने के अंदर जो मैन्यूवर काम में लिया जाता है वो कौन सा मैन्यूवर होता है, सीमोंट मैन्यूवर। और ये जो सीमोंट मैन्यूवर है ये किसकी प्रॉब्लम को ठीक करता है, तो ईयर प्रॉब्लम। आप सभी को पता होगा कि आपको चक्कर वगैरह क्यों आते हैं, क्योंकि अपने ईयर क्या करते हैं, बैलेंस बनाने में हेल्प करते हैं अपनी बॉडी का। तो इसकी अगर देखो ईयर प्रॉब्लम होगी तो जो है वो बैलेंस बिगड़ेगा, बैलेंस बिगड़ेगा तो क्या होगा, चक्कर आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, सिमोंट मैन्यूवर जो ईयर प्रॉब्लम को ठीक करने के अंदर भी काम में आता है। ईयर प्रॉब्लम कौन सी, वर्टिगो। तो इसमें क्या होता है कि ईयर की साइड से भी अपन क्या कर सकते हैं, पोजीशन देते हैं। इसके अंदर सबसे पहले क्या कर, लेडी को क्या कर दिया गया, यहाँ पे बिठा दिया गया। अब लेडी को क्या कर दिया गया, बिठाने के बाद में इस तरह से क्या करेगी लेडी, अपना हेड को यहाँ पे टर्न आउट करेगी। टर्न आउट करने के बाद में इसको क्या, इसको हम बोलेंगे कि आप अब क्या करो, लेट जाओ। अब ये लेट जाएगी। अब हमने लेट लाइक, ठीक है, ये यहाँ पे लेट गई, लेटाया हमने कितनी देर तक, थर्टी सेकेंड्स के अंदर इसको लेटने को कहा। अब हमने क्या कहा कि आप यही पोजीशन सेम अब इस साइड के अंदर करो, ठीक है। अब सेम पोजीशन लाइक इधर का फेस आएगा तो ये फेस किधर नीचे के साइड में जाएगा ना, फ्लोर देखेगा ये फेस, ठीक है। तो इस प्रकार की पोजीशन इसको बनाने के लिए कहेंगे। तो इससे क्या होगा कि जो पोजिशनल वर्टिगो है वो यहाँ पे ठीक होने के चांसेस हो जा, बढ़ जाते हैं। और इस मैन्यूवर को हम क्या कहते हैं, Semont manoeuvre, S E M O N T, Semont manoeuvre. और ये जो इमेज आपको दिख रही है, इस इमेज के अंदर क्या होता है, एप्ली मैन्यूवर। ये कौन सा मैन्यूवर है, एप्ली मैन्यूवर। ये भी किसके अंदर काम में लिया जाता है, वर्टिगो को ट्रीट करने के लिए, ठीक है। जो इंटरनल ईयर में इम्बेलेंस होता है, ठीक है, आप सभी को मैं कभी पढ़ाऊंगा इंटरनल ईयर, तो उसके अंदर अपन पढ़ेंगे वर्टिगो, तो वहाँ पे अपन ये सब चीज़ें डिस्कस करूंगा मैं आपके साथ में, ठीक है। क्योंकि अपना लेवल देखो डे बाय डे अपडेट होते रहना चाहिए, ठीक है। अगर सब लोग ही नॉर्मल वर्टिगो की तरह पढ़ेंगे तो सब लोगों का सिलेक्शन होना नहीं है ना, पढ़ेगा वही जो स्मार्ट स्टडी करेगा, है ना, सिलेक्शन उसी का होगा जो स्मार्ट स्टडी करेगा और जो कुछ अलग सीखेगा लोगों से, तभी क्या हो पाता है, सिलेक्शन हो पाता है। तो ऐसा नहीं बोल रहा मैं कि आज से आप थोड़ा अलग पढ़ना शुरू कर दो, ओबीजी की जगह आप और डीप ओबीजी पढ़ना शुरू कर दो जो एमबीबीएस के लोग पढ़ते हैं, इतना नहीं पढ़ना, बट आपको पढ़ना वही है जो एग्जाम में आता है, ठीक है। तो इसी के साथ आज की अपन क्लास को कंप्लीट करेंगे। आशा करता हूँ कि आपको आज का वीडियो लेक्चर अच्छा लगा हो और कमेंट जरूर कीजिएगा, बताना कि क्लास कैसी रही आज की। टेस्ट सीरीज हम रन कर रहे हैं, ठीक है, अगेन रिमाइंडर, टेस्ट सीरीज हम रन कर रहे हैं, क्या नाम है हमारी टेस्ट सीरीज का, प्री NORCET Test Series. किसके लिए है, आपका जो जून के अंदर जो एग्जाम है ना, उसके लिए हमने स्टार्ट किया है। इसके अंदर हमने क्या किया है, एवरी मंडे टू फ्राइडे हम क्या करते हैं, लाइव टेस्ट हम यहाँ पे कंडक्ट करवाते हैं हमारी ऐप पे। ऐप का क्या नाम है, RNCC app. आपको क्या है, प्ले स्टोर से और आईओएस, ठीक है, गूगल ऐप स्टोर से भी आपको वहाँ पे मिल जाएगी। और बाद में एवरी सैटरडे और एवरी हम क्या करते हैं, संडे को हम क्या करते हैं, प्री NORCET टेस्ट हम यहाँ पे परफॉर्म करते हैं, जिसके अंदर आपको टॉपिक वाइज टेस्ट मिलेगा, सब्जेक्ट वाइज टेस्ट मिलेगा एंड एम्स के पैटर्न का टेस्ट मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या रहेगा, वन बाई थर्ड आपको नेगेटिव मार्किंग भी देखने को मिलेगी। तो ये हम करवाते हैं सैटरडे संडे। प्राइस हमने एकदम अफोर्डेबल रखी है। लाइव टेस्ट हम कितने रहते हैं, प्लस वन ट्वेंटी एंड यहाँ पे प्लस थर्टी, ये टेस्ट है, टोटल वन फिफ्टी टेस्ट वहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। I hope इससे बाहर एम्स के अंदर टॉपिक से तो नहीं जाएगा, जो टॉपिक हमने चूज किए हैं उनसे, उन टॉपिक में से बाहर MCQ नहीं पूछेगा। हो सकता है MCQ का मॉडिफिकेशन करके आपको MCQ पूछ लें, बट टॉपिक से बाहर नहीं जाना चाहिए, ये हमारी उम्मीद है। बाकी एम्स है, कुछ कह नहीं सकते, ठीक है। तो wish you all the best, thank you so much बने रहने के लिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट MCQ class के अंदर। वहाँ पे भी आपको एक से बेहतरीन यहाँ पे इमेजेस देखने को मिलेगी और इमेज से रिलेटेड आपको टॉपिक डिस्कशन भी कर दिया जाएगा और टॉपिक में से क्या इंपॉर्टेंट MCQ बनेगा या बना है आज तक वो भी आपको बता दिया जाएगा। Thank you.